दोस्तों, आज बात करेंगे EarnKaro एप्लीकेशन के बारे में। कैसे आप घर बैठे सिर्फ अपने mobile फ़ोन से EarnKaro एप्लीकेशन के थ्रू ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो, कैसे EarnKaro के थ्रू Affiliate marketing किया जा सकता है एंड अप टू 70% तक एफिलिएट कमीशन जनरेट किया जा सकता है। अगर आपको जानना है तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। Hello friends, मेरा नाम है राजदीप मिश्रा, आप देख रहे हो your Technical Guide YouTube channel. अगर आप Affiliate marketing शुरू करना चाहते हो या फिर बिगिनर एफिलिएट मार्केटर हो तो EarnKaro एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट है। EarnKaro से Affiliate marketing कैसे करें और beginners के लिए EarnKaro affiliate marketing क्यों बेस्ट है, जानने से पहले चलिए जान लेते हैं आखिर Affiliate marketing क्या है। अमेजन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, उडेमी ये सभी ई कॉमर्स वेबसाइट्स है जहां से आप डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स को जैसे कि सैमसंग, नायका, मम्मा अर्थ, बोट, एम आई, इन सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स को परचेज कर सकते हो। उडेमी से आप ऑनलाइन कोर्सेज को परचेज कर सकते हो। अभी एक एफिलिएट मार्केटर वो इंसान है जो इन वेबसाइट्स को या फिर इन ब्रांड्स को हेल्प करता है इनके प्रोडक्ट्स को सेल करने में, और बदले में ये सभी वेबसाइट्स एंड ब्रांड्स आपको एक एफिलिएट कमीशन देता है। जैसे हमें अगर कोई हेल्प करता है तो बदले में हम thank you बोलते हैं या रिटर्न में कोई गिफ्ट देते हैं, रिटर्न में कुछ देते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है, आप इन वेबसाइट्स को, इन ब्रांड्स को हेल्प करते हो इनके प्रोडक्ट्स को सेल करने में और बदले में आपको एक एफिलिएट कमीशन मिलता है। Different different brands and products के कमीशन रेट्स भी डिफरेंट होते हैं। Affiliate marketing क्या है आपने जान लिया। अभी चलिए जान लेते हैं EarnKaro affiliate marketing beginners के लिए क्यों बेस्ट है। थोड़ी देर पहले मैंने अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट जैसे वेबसाइट्स के बारे में बताया। अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट जैसे ऐसे हज़ारों वेबसाइट्स हैं जहां पे आप डायरेक्टली जाके एफिलिएट बन सकते हो। इनके खुद के affiliate program होते हैं, आप डायरेक्टली जाके अमेजॉन के एफिलिएट बन सकते हो, आप डायरेक्टली फ्लिपकार्ट का एफिलिएट बन सकते हो। बट इन सभी वेबसाइट्स के अपने कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं। मनी विड्रॉल का एक लिमिट होता है। जैसे कि अगर हम अमेजॉन का बात करें तो अमेजॉन के कई सारे टर्म्स एंड कंडीशंस में से एक टर्म है, आपको तीन महीने के अंदर तीन अच्छे सेल्स करवाने पड़ेंगे। जब आप affiliate program ज्वाइन करते हो अमेजॉन का तो शुरू के तीन महीने के अंदर आपको तीन अच्छे सेल्स करवाने पड़ेंगे। अगर आप नहीं करवा पाते हो तो आपके एफिलिएट अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता है। That means इन तीन महीनों में अगर आप एक या दो सेल करवाते हो और उसका कमीशन आपके एफिलिएट डैशबोर्ड में शो हो रहा है, तीन महीने के अंदर अगर तीन सेल्स आपका कंप्लीट नहीं होता है तो अकाउंट क्लोज हो जाएगा। जो भी पैसे आपके बने थे वो आपको नहीं मिलेंगे। और अगर आपको फिर से Amazon affiliate अकाउंट क्रिएट करना है, अगर फिर से आपको एफिलिएट बनना है अमेजॉन का, तो सब कुछ शुरू से करना पड़ेगा। वही टर्म्स आप पे लागू होंगे, आपको शुरू से अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, फिर से तीन महीने के अंदर तीन अच्छे सेल्स लाने पड़ेंगे। अमेजन इंडिया का मिनिमम विड्रॉल लिमिट भी है थाउजेंड रुपीज़, यानी जब तक आपका कमीशन थाउजेंड रुपीज़ नहीं होता तब तक आप उस पैसे को विड्रॉ नहीं कर सकते हो। यानी इन तीन महीनों के अंदर अगर आपके एक या दो सेल से थाउजेंड रुपीज़ नहीं बनते तो उस पैसे को आप विड्रॉ नहीं कर सकते हो। एंड एक बिगिनर एफिलिएट मार्केटर के लिए, जिसके लिए तीन महीने के अंदर तीन अच्छे सेल्स लाना भी मुश्किल हो जाता है, उसके लिए एक या दो सेल में थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा बना पाना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये सब बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ या फिर Amazon affiliate program का बुराई भी नहीं कर रहा हूँ। मैं खुद एक Amazon affiliate marketer हूँ एंड महीने का 25 से तीस हज़ार जो अभी मेरा बनता है वो सिर्फ Amazon affiliate marketing से ही बनता है। अगर आपको प्रूफ देखना है तो ये वाला वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा, लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। Amazon affiliate marketing के ऊपर मेरे चैनल पे काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, पूरा प्लेलिस्ट है एक, आप चैनल के अंदर जाके चेक कर सकते हो। Amazon affiliate program बुरा नहीं है, बहुत ही अच्छा है, बट beginners एफिलिएट मार्केटर्स के लिए ये अच्छा नहीं है इसके टर्म्स एंड कंडीशंस के वजह से। ये जो तीन महीनों में अकाउंट क्लोज होने वाला बात है, ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। एंड Amazon affiliate marketing के ऊपर जो मेरा पहला वीडियो था, ये वाला जो वीडियो है, इसमें मैंने अपने उस एक्सपीरियंस के बारे में एक्सप्लेन भी किया है। EarnKaro एप्लीकेशन में ऐसे कोई टर्म्स एंड कंडीशंस आपको देखने को नहीं मिलते हैं। EarnKaro का term and condition beginner affiliate marketer को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। EarnKaro का जो मिनिमम विड्रॉल लिमिट है वो है सिर्फ दस रुपया, जो आप अपने एक सेल से ही बना सकते हो। EarnKaro is funded by mister Ratan Tata, that means आप इस एप्लीकेशन के ऊपर भरोसा कर सकते हो, ये आपके पैसे लेके भागेगी नहीं। आज के टाइम पे बहुत सारे वेबसाइट्स के अपने affiliate program है। इतने सारे एफिलिएट प्रोग्राम्स होते हुए भी Amazon affiliate program इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों है आपको पता है? क्योंकि Amazon में बहुत सारे प्रोडक्ट्स के वैरायटीज आपको देखने को मिलते हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट नीचेस के ऊपर काम कर सकते हो एंड टोटल जो कमीशन आपका जमा होगा वो आपके एक ही डैशबोर्ड में जमा होगा, आप उसको एक साथ विड्रॉ कर सकते हो। बिल्कुल यही फैसिलिटी आपको EarnKaro में भी मिलता है। EarnKaro में आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ के प्रोडक्ट्स मिलेंगे, आप डिफरेंट डिफरेंट नीचेस के ऊपर काम कर सकते हो और जो आपका कमीशन इकट्ठा होगा जिसको आप एक साथ विड्रॉ कर सकते हो वो एक ही डैशबोर्ड में आपको शो होगा। Amazon affiliate program में ज्वाइन होने के लिए आपके सोशल साइट पे मिनिमम 500 फॉलोअर्स होने चाहिए। साथ ही अकाउंट अप्रूवल के लिए 24 से 48 आवर्स तक लग जाते हैं, बट EarnKaro एप्लीकेशन में ऐसा नहीं है। अगर आपके पास एक भी फॉलोअर नहीं है तब भी आप EarnKaro का affiliate program ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टेंट आपको अप्रूवल मिल जाता है, बस एक मिनट के अंदर आप अपना एफिलिएट अकाउंट क्रिएट करके EarnKaro के थ्रू अर्निंग स्टार्ट कर सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में EarnKaro का रेफरल लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी से रिक्वेस्ट रहा आप उसी लिंक से ज्वाइन करें। इससे क्या होगा, जैसे ही आप ज्वाइन करोगे आपका नाम मेरे EarnKaro रेफरल डैशबोर्ड में शो होगा। And in future affiliate marketing related अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगा तो आप मुझसे फेसबुक से, इंस्टाग्राम से कांटेक्ट कर सकते हो।
मैं आपको बेटर वे में हेल्प कर पाऊंगा। रेफरल लिंक पे क्लिक करते ही आप डायरेक्टली प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे EarnKaro एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। आपको एप्लीकेशन को सबसे पहले अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, ओपन करना है। ओपन करते ही आपके पास सबसे पहले sign in and join free का बटन शो होगा। क्योंकि आप EarnKaro में नए हो तो आपको ज्वाइन फ्री बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना नाम, email ID, password and mobile number fill करके गेट ओटीपी के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके mobile के मैसेज में एक वन टाइम पासवर्ड आएगा। उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल करके आपको EarnKaro में साइन इन करना है। क्योंकि मेरा ऑलरेडी EarnKaro में अकाउंट है तो मैं यहाँ पे नीचे साइन इन बटन पे क्लिक करूँगा एंड अपना ईमेल आईडी एंड पासवर्ड देख के EarnKaro में लॉगिन करूँगा। ज्वाइन करते ही आप EarnKaro के होम पेज में आ जाओगे। यहाँ पे ऊपर आप टोटल प्रॉफिट में कुछ अमाउंट देख पा रहे हो जो मैंने EarnKaro affiliate program के थ्रू अर्न किया है। बट जब पहली बार आप ज्वाइन करोगे तो यहाँ पे ज़ीरो अमाउंट शो होगा। जैसे जैसे कमीशन आप अर्न करते रहोगे वैसे वैसे यहाँ पे टोटल प्रॉफिट बढ़ता रहेगा। आप प्रोफाइल सेक्शन में जा सकते हो, यहाँ पे माई अर्निंग्स का एक सेक्शन है, इस पर क्लिक करके भी आप अपने टोटल अर्निंग्स को चेक कर सकते हो। यहाँ पे जितना भी टोटल अर्निंग है, अगर आपको विड्रॉ करना है तो यहाँ पे नीचे रिक्वेस्ट पेमेंट का एक बटन आपको देखने को मिल जाएगा। मैंने टोटल जो मेरा अर्निंग है वो विड्रॉ कर लिया है, इसलिए अभी अगर मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो मुझे बताया जाएगा कि मिनिमम दस रुपये चाहिए विड्रॉ के लिए, क्योंकि यहाँ पे विड्रॉल लिमिट है सिर्फ टेन रुपीज़। EarnKaro में आपको बहुत सारे ब्रांड्स एंड कैटेगरीज के प्रोडक्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आपको जानना है कौन से ब्रांड या कौन से वेबसाइट में आपको कितना परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है तो यहाँ पे आवर पार्टनर्स का जो बटन है इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको वो सभी ब्रांड्स एंड वेबसाइट्स शो होंगे जिनके थ्रू आप EarnKaro में अर्निंग कर सकते हो एंड इनका कमीशन रेट क्या है वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। जैसे कि ये जो वाओ स्किन केयर कंपनी है ये अभी अप टू 17% तक प्रॉफिट दे रहा है। अगर आपको जानना है कौन सा ब्रांड सबसे ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा है एंड कितने परसेंट प्रॉफिट दे रहा है तो यहाँ पे परसेंट प्रॉफिट का जो ये ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो गोदरेज प्रोफेशनल जो कंपनी है ये अभी फ्लैट 60% प्रॉफिट दे रहा है। ये हमेशा ऐसा नहीं रहेगा, कल परसों अगर आप चेक करोगे तो ये चेंज हो सकता है। कल हो सकता है आपको यहाँ पे 70%, 80% तक प्रॉफिट देखने को मिले, या फिर हो सकता है 40%, 50% तक मैक्सिमम प्रॉफिट देखने को मिले। तो ये चेंज होता रहता है। अगर आपको फ्लैट प्रॉफिट देखना है तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो एसबीआई क्रेडिट कार्ड का एक ऑफर चल रहा है। अगर इस ऑफर को आप शेयर करते हो, अगर आपके लिंक के थ्रू कोई एसबीआई क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करता है तो आपको यहाँ पे फ्लैट two thousand one hundred and fifty rupees मिलेगा। ऑफर का पूरा डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, क्या करना है, कैसे करना है, या फिर आपके लिंक के थ्रू अगर कोई ज्वाइन करता है तो उसे क्या करना है, सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। आप इसके ऊपर अपने ब्लॉग में लिख सकते हो, अपने सोशल साइट्स पे लिख सकते हो, या फिर इसके ऊपर एक वीडियो भी बना सकते हो और अपना रेफरल लिंक शेयर कर सकते हो। यहाँ पे कॉपी लिंक के बटन पे क्लिक करते ही आपका जो रेफरल लिंक है वो कॉपी हो जाएगा एंड अभी आप इस लिंक को कहीं पे भी जाके पेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे शेयर नाउ का भी बटन है, आप इस बटन पे क्लिक करके अपने सोशल साइट पे डायरेक्टली शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बैक कर देता हूँ। कैसे आपको ऑफर्स को चेक करना है ये मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे आप ऑफर्स को चेक कर सकते हो। अभी मैं कैसे अलग-अलग कैटेगरीज में आपको काम करना है वो बताता हूँ। यहाँ पे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे आपको मेनू बार शो होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे कैटेगरीज देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स है और भी बहुत सारे फैशन के, ब्यूटी के कैटेगरीज है। तो आपका जो भी नीच है उस नीच के ऊपर आप प्रोडक्ट्स को फाइंड कर सकते हो। जैसे कि मेरा टेक्निकल चैनल है, तो अगर मैं टेक्निकल चैनल रिलेटेड किसी प्रोडक्ट को सर्च करना चाहता हूँ तो यहाँ पे ऊपर इलेक्ट्रॉनिक्स में मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे हेडफोन्स है, तो हेडफोन्स मैं चेक करता हूँ और उसमें क्या कमीशन रेट है यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। ये पहला वाला जो हेडफोन आया है पेट्रॉन कंपनी का, इसका प्राइस है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। अगर मैं ये वाला जो हेडफोन है इसको शेयर करता हूँ किसी के साथ, वो अगर मेरे लिंक से परचेज करता है तो मुझे फ्लैट टेन रुपीज़ यहाँ पे कमीशन मिल जाएगा। वैसे यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग डील्स आपको देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट पे कमीशन जो है वो कम रहता है, चार पाँच परसेंट कमीशन रहता है। अगर आपको ज़्यादा कमीशन चाहिए तो आप फैशन या ब्यूटी प्रोडक्ट्स के साथ जा सकते हो। जैसे कि मेन फैशन में अगर मैं जाता हूँ, टी शर्ट में जाता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक टी शर्ट है। अगर आप इस लिंक को किसी के साथ शेयर करते हो, यहाँ पे कॉपी लिंक कर सकते हो, शेयर नाउ कर सकते हो। इस लिंक को किसी के साथ अगर शेयर करते हो, वो अगर आपके लिंक के थ्रू परचेज करता है तो आपको फ्लैट थर्टी थ्री रुपीज़, तैंतीस रुपीज़ यहाँ पे मिल जाएगा। वैसे यहाँ पे बहुत सारे डील्स है, आप चेक कर सकते हो। खुद EarnKaro में ज्वाइन कीजिए, खुद चेक कीजिए। मेरा रेफरल लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने प्रोवाइड कर दिया है। दोस्तों, हो सकता है आपको कोई एक ऐसा प्रोडक्ट शेयर करना है अपने फॉलोअर्स के साथ जो EarnKaro में अभी आपको शो नहीं कर रहा है, तो वैसे प्रोडक्ट का लिंक कैसे जनरेट कर सकते हो, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आवर पार्टनर्स पे पहले आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे जो भी वेबसाइट या ब्रांड शो हो रहा है उनके वेबसाइट से आप किसी लिंक को कॉपी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे फ्लिपकार्ट मुझे शो हो रहा है, फ्लिपकार्ट अप टू 7.56% प्रॉफिट दे रहा है, तो मैं सिंपली फ्लिपकार्ट पे चला जाता हूँ। फ्लिपकार्ट पे जाने के बाद यहाँ पे मैं किसी भी एक प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे कि ये वाला जो प्रोडक्ट है मैं इसी को ओपन करता हूँ।
इसका लिंक मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। लिंक कॉपी करने के बाद मैं अभी EarnKaro में आ जाता हूँ। यहाँ पे मेक लिंक्स का एक बटन आपको बिल्कुल नीचे बीच में देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। जो भी लिंक आपने कॉपी किया उस लिंक को यहाँ पे आपको पेस्ट करना है एंड मेक प्रॉफिट लिंक इस बटन पे आपको क्लिक करना है। बस ये करते ही यहाँ पे आपका प्रॉफिट लिंक जनरेट हो जाएगा। अभी इस लिंक को आप कॉपी कर सकते हो या फिर डायरेक्टली यहाँ से शेयर कर सकते हो। तो आप उन्हीं लिंक्स को यहाँ पे अपना रेफरल लिंक बना सकते हो जो यहाँ पे आवर पार्टनर्स में शो होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मसल ब्लेज अवेलेबल है, एसबीआई अवेलेबल है और भी बहुत सारे कंपनी जैसे कि मिंट्रा अवेलेबल है, नाइका अवेलेबल है। तो आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट में डायरेक्टली जा सकते हो, किसी प्रोडक्ट को फाइंड कर सकते हो, उसका लिंक कॉपी कर सकते हो एंड मेक लिंक्स बटन पे क्लिक करके यहाँ पे वो लिंक पेस्ट करके आप मेक प्रॉफिट लिंक बटन पे क्लिक करके अपना रेफरल लिंक जनरेट कर सकते हो। दोस्तों EarnKaro में रेफर एंड अर्न का ऑप्शन भी है। आप अगर प्रोफाइल सेक्शन में जाते हो, यहाँ पे माय रेफरल्स में क्लिक करते हो, यहाँ पे रेफर एंड अर्न का एक बटन है, इसके ऊपर क्लिक करते हो तो EarnKaro का रेफर एंड अर्न का जो प्रोग्राम है उसके बारे में डिटेल्स में आप जान सकते हो। यहाँ पे जो लिंक शो हो रहा है ये मेरा रेफरल लिंक है जो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। बट जब आप अपने एप्लीकेशन में ओपन करोगे तो यहाँ पे आपका रेफरल लिंक शो करेगा जो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर कर सकते हो। दोस्तों EarnKaro affiliate program के कई सारे बेनिफिट्स है, कई सारे प्रोज है एंड जहाँ पे इतने सारे बेनिफिट्स एंड प्रोज होते हैं वहाँ पे कुछ कॉन्स भी होते हैं। EarnKaro affiliate program में भी ऐसा एक कॉन है एंड मेरा ये फर्ज बनता है मैं आपको प्रोज के साथ साथ कॉन्स के बारे में भी बताऊं। EarnKaro application beginners affiliate marketer के लिए बेस्ट है, बट जैसे ही आपके फॉलोअर्स बढ़ जाते हैं, जैसे ही आपके सेल्स बढ़ जाते हैं, तब EarnKaro आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। दोस्तों जब शुरू में Amazon affiliate program में मेरा अकाउंट क्लोज हो गया था क्योंकि मैं तीन महीनों में तीन अच्छे सेल्स नहीं ला पाया था, तब मैंने EarnKaro ज्वाइन किया था। यहाँ पे EarnKaro डैशबोर्ड में जितना भी अर्निंग आप देख रहे हो ये EarnKaro affiliate program के थ्रू मैंने अर्न किया था एंड ये तब का बात है, तब का अर्निंग अभी शो हो रहा है। अभी मैं EarnKaro को यूज़ नहीं करता, अभी मैं Amazon affiliate program को यूज़ करता हूँ। साथ ही बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स हैं जहाँ पे एज एन एफिलिएट मैं काम करता हूँ, बट EarnKaro को अभी मैं यूज़ नहीं करता। यहाँ पे साइड में आप देख सकते हो EarnKaro में बहुत सारे ब्रांड्स, बहुत सारे वेबसाइट्स लिस्टेड है। यहाँ पे Amazon and Flipkart जो वेबसाइट है, अगर आप नोटिस करोगे, अगर आप EarnKaro में काम करना शुरू करोगे तो आप देखोगे इस महीने यहाँ पे Amazon या फ्लिपकार्ट शो हो रहा होगा, बट अगले महीने हो सकता है यहाँ से Amazon हट जाए या फ्लिपकार्ट हट जाए। ऐसा होता है क्योंकि Amazon and Flipkart का अपना एक बजट होता है EarnKaro के साथ, वो जैसे ही ख़त्म हो जाता है, जैसे ही जितने भी यहाँ पे एफिलिएट मार्केटर काम करते हैं, जैसे ही वो बजट पूरा कर देते हैं, वैसे ही यहाँ से वेबसाइट हट जाता है।
ऐसे में अगर आप अपने किसी वीडियो के नीचे अपने वेबसाइट में या अपने सोशल साइट्स पे EarnKaro का लिंक शेयर करते हो एंड आप सोचते हो अभी मैं लिंक को शेयर कर रहा हूँ, हमेशा इससे अर्निंग होता रहेगा, तो ऐसा नहीं होगा। जितनी देर तक यहाँ पे अमेज़न या फ्लिपकार्ट या ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स लिस्टेड रहेंगे उतना देर तक आपका अर्निंग होता रहेगा। उस ड्यूरेशन में अगर कोई लिंक पे क्लिक करता है, प्रोडक्ट को परचेज करता है, तो आपको कमीशन मिलेंगे। बट जैसे ही ये हट जाएगा, अगर मान लीजिए 10 दिन के लिए या 15 दिन के लिए अमेज़न या फ्लिपकार्ट यहाँ से हट जाता है, बाद में ये फिर से लिस्टेड हो जाता है, तो वो जो गैप है 10 दिन का, 15 दिन का या एक महीने का, उस गैप में आपका अर्निंग नहीं होगा। तो ऐसे में अगर आप अपने वेबसाइट पे, अपने सोशल साइट्स पे या यूट्यूब में वीडियोस के नीचे लिंक्स को शेयर करते हो, तो शुरू-शुरू में जब आप बिगिनर होते हो तब लिंक्स को ध्यान में रखना, कौन से लिंक से अर्निंग आ रहा है, कौन से नहीं आ रहा है, ये आप ट्रैक कर सकते हो। बट जैसे जैसे आपका काम बढ़ेगा, जैसे जैसे आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे, सेल्स बढ़ेंगे, जैसे जैसे आपके कंटेंट बढ़ेंगे, तब ये ध्यान में रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। मेरे लिए ये मुश्किल होता था, इसलिए मैंने EarnKaro से अर्निंग करना टोटली बंद कर दिया। बट beginners के लिए ये बेस्ट है। आई थिंक वीडियो से पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुका होगा EarnKaro के बारे में। फिर भी अगर EarnKaro से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में EarnKaro का रेफरल लिंक आपको मिल जाएगा। अगर आपको ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कीजिए अभी से। कोई भी हेल्प चाहिए आप मुझसे फेसबुक में, इंस्टाग्राम में मैसेज के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपका जो भी सवाल रहेगा मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye, have a good day for you, thanks for watching this video.